खल्यान बनर्जी मुर्दापाँ भारती जंता पाल्टी के द्वारा बुद्भार की साम कोदवाली चुराहे पर भाजपा नगरमंडल अध्यक्ष और नगरपाली का परिसाज सिहूर के अध्यक्ष प्रिंसर अठोर के नेतोत में भाजपा कारकर्ताओं के द्वारा टीमसी सांसत कल्यान बेनर्जी का पुतला देहन किया गया इतुरान भाजपा नेताओं और कारकर्ताओं के द्वारा राहुल गांधी मुर्दाबाद के नारी भी लगाए गए टीएमसी सांसत कल्यान बेनर्जी के द्वारा उप राष्ट पती के अपमान को लेकर भाजापा नेताओं कार करताओंने कळा बिरोध्दज कराया टीम्सी सांसत कल्यार बेनर्जी का पतला जलाने बालों में भाजापा नेता गुरव सन्दी महाजन, भाजपा जिला महामंत्री राजकमार गुपता, वरिष्ट भाजपा नेता प्रिदी पुजोरिया, भाजपा युवा मोर्चा नगरा ध्यक्ष सुनील राय, युवा विशाल पाटिडार, समीर नानू, देवी राम सहित बढ़ी चंख्या में भाजपा सिहोर मंडल और भाजपा युवा मोर्चा कारीकर्थ अगन समलित रहे पुदवली चुराय पे भार्ची नंता पार्टी नगर मंडल दवारा टीमसी के सांसत कल्नेड बनर जी का पुतला जलाये गया जो दो दिन पहले संसत भवन के बाहर उन्हें अमरियादित क्रित किया है उसकी भारती जंता पार्टी गोर निंदा करती है और उस समय जब देश के उपराश्पती श्री जगदीब जी बानखेले का उभास कर रहे थे तब कॉंग्रेस के वरिश नेता राहूल गांदी भी वहां मौझूद थे तो भारती जंता पार्टी आज उन दोनों का विरोध करते हुए टीम्सी सांसत कल्याल भनर जी का पुदला जलाती है और ये देश की जंता जान चुकी है कि राहूल गांदी जी को इस देश के सम्मिदान पर विश्वाश नहीं है इस देश के सम्मिदान के पदों पर बेटे हुए लोगों का उपास करना ये उनका अब आदत पढ़ चुकी है इस सब की निंदा भारती जंता पार्टी करती है और ये मांग करती है कि राहूल गांदी जी सहित टीमसी के सबी वरिष्ट नेता इस कृत्त के लिए माफी मांगे देश उन्हें तभी माफ करगे जब तक वे माफी नहीं मांगेंगे अन्नता इसी तरह का उगरान दोलन भारती जंता पार्टी करती रहेगे